Hey guys, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। शाहरुख खान की pathaan, आप सभी को पता है कि एक नया इतिहास रच दिया बॉक्स ऑफिस पे और हेटर्स की बोलती बंद कर दी। शाहरुख खान के फैंस बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गए, जितने भी दुनिया भर में शाहरुख खान के फैंस थे। और जैसे हम लोग बातचीत किया करते थे अपने वीडियो के माध्यम से, मैं आपको बताया करता था कि pathaan को इतने करोड़ लोग देख लेंगे तो फिल्म का इतना बिजनेस होगा, पहले दिन इतना कमाई हो सकता है अगर इतने करोड़ लोग देख लें, इतने लाख लोग अगर पहले दिन देख लें। और जिस तरीके से मैंने गणित बैठाई थी ना, सब कुछ परफेक्ट वैसा ही बैठा है दोस्तों। मुझे लगा था ये फिल्म मिनिमम 400 करोड़ का बिजनेस तो करेगी ही, लेकिन 545 करोड़ कमा लेगी ये मैंने भी नहीं सोचा था। मुझे भी लगा था कि अगर ये फिल्म ठीक ठाक होगी, मैं आपको हमेशा कहता था ये बात कि pathaan को मास्टरपीस नहीं होना है, pathaan एक एवरेज फिल्म हुई ना तो ये फिल्म सारे रिकॉर्ड को तोड़ देगी। ठीक वैसा ही हुआ दोस्तों, वैसा ही हुआ, क्योंकि शाहरुख खान सबसे बड़े सुपरस्टार है, उनके स्टारडम पे मुझे बिलीव था और मुझे पता था कि शाहरुख खान इतने बड़े सुपरस्टार अगर कमर्शियल फिल्म करे ना, एक्शन फिल्में करे ना, मसाला फिल्में करे ना, तो फिर इनका मुकाबला दोस्तों इंडिया के कोई भी एक्टर नहीं कर पाएगा। मुझे पता था शाहरुख खान की पोटेंशियल क्या है और pathaan आप सभी के सामने है, रिजल्ट आप सभी के सामने है कि शाहरुख खान ने आग लगा दिया दोस्तों। रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग, बम्पर ओपनिंग, रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग हुई दोस्तों। नॉन हॉलीडे पे 57 करोड़ की ओपनिंग और ये सब कुछ आपके सामने है। अभी ये फिल्म ओवरसीज में बहुत ज़बरदस्त तरीके से बिजनेस की है। ओवरसीज में तकरीबन 392 करोड़ के आसपास इस फिल्म ने ओवरसीज से कमाया है। 392 करोड़ जो कि सिर्फ एक सिंगल लैंग्वेज से हुई है दोस्तों, एक लैंग्वेज से यानी हिंदी लैंग्वेज से 392 करोड़ ये फिल्म कमाई है, यानी कि बाकी और लैंग्वेज में ये फिल्म डब नहीं हुई है, सबसे बड़ी बात है। और ये एक रिकॉर्ड है, ये एक रिकॉर्ड है दोस्तों। 392 करोड़ ये फिल्म ओवरसीज में कमाई है हिंदी लैंग्वेज से। और ये फिल्म पाकिस्तान में रिलीज नहीं हुई, बांग्लादेश में रिलीज नहीं हुई। अगर वहाँ रिलीज होती तो ये फिल्म मिनिमम 425 करोड़ के आसपास इसका बिजनेस होता है, अगर ये फिल्म बांग्लादेश और पाकिस्तान में रिलीज होती तो। लेकिन वहाँ पे इंडियन फिल्में रिलीज नहीं हो रही है। अब ये फिल्म चाइना में जा रही है, अब ये फिल्म जापान में जा रही है, अब ये फिल्म लैटिन अमेरिका में जा रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये वाई आर एफ के जो सीईओ है ना विधानी जी, वो कह रहे हैं, वाई आर एफ के सीईओ विधानी जी कह रहे हैं कि भाई pathaan बहुत ज़बरदस्त बिजनेस की है और हमारा स्पाई यूनिवर्स से हम चाहते हैं पूरा दुनिया देखे, ताकि जो आने वाली और स्पाई यूनिवर्स की फिल्में होगी ना वो भी रिलीज हो और उस, उसे भी फायदा हो। तो यहाँ पे, अ, स-, सी-, सीधा विधानी जी कह रहे हैं, यशराज फिल्म के सीईओ कह रहे हैं कि Pathaan China, Japan and Latin America में ये फिल्म रिलीज होने जा रही है। अब चाइना में ये फिल्म रिलीज होने जा रही है, यानी कि चाइनीज लैंग्वेज में अगर ये फिल्म डब होगी तब बात बनेगी। अगर फॉर्मेलिटी के लिए अब चाइना में रिलीज कर रहे हैं ना अपनी फिल्म को सबटाइटल के साथ हिंदी लैंग्वेज में, तो फिर वो बात नहीं बनेगी। अगर फिल्म चाइनीज लैंग्वेज में डब होगी ना तो कुछ भी कमा सकती है दोस्तों, उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि 50,000 से ज़्यादा वहाँ स्क्रीन है।
400 करोड़ चाइना से कमा सकती है, 500 करोड़ कमा सकती है, 800 करोड़ कमा सकती है, 1000 करोड़ कमा सकती है, 2000 करोड़ कमा सकती है। यानी कि दोस्तों कोई लिमिट नहीं है कि कितना ये फिल्म कमा सकती है चाइना से, अगर ये फिल्म सही तरीके से डब करके रिलीज किया जाए तो। ठीक वैसा ही दोस्तों जापान से भी ये फिल्म 50-60 करोड़ कमा सकती है जापान से, और लैटिन अमेरिका से भी ये फिल्म बहुत ज़बरदस्त तरीके से बिजनेस कर सकती है। यानी और ये फिल्म दम रखती है 1000 करोड़ कमाने का, कम से कम 1000 करोड़ और तीन सौ बानवे करोड़ पहले से ये फिल्म कमाई, यानी टोटल 1400 से 1500 करोड़ ये इंटरनेशनल मार्केट से कमा सकती है अगर ये फिल्म डब होकर रिलीज होगी तो। अगर चाइना में बहुत अच्छे तरीके से मार्केटिंग किया जाता है, डबिंग की जाती है, अच्छे आर्टिस्ट से डब कराया जाता है, अच्छे तरीके से फिल्म को वहाँ प्रमोट किया जाता है, अच्छे स्क्रीन्स काउंट मिलते हैं, तो फिल्म तो रिकॉर्ड तोड़ बिजनेस करेगी चाइना में। अगर फॉर्मेलिटी के लिए रिलीज़ किया जा रहा है, चलो भाई 500-400 स्क्रीन्स में लगा दो हिंदी लैंग्वेज में, यानी वहाँ पे जो इंडियन लोग रहते हैं अगर उनके लिए रिलीज़ किया जा रहा है तो फिर बिजनेस नहीं होगा। अगर लोकल लोगों के लिए रिलीज़ किया जा रहा है ना डब करके, तो फिर कुछ भी बिजनेस हो सकता है दोस्तों, हम उम्मीद और प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं। तो कमेंट करके बताएं कि फाइनली, अ, पठान जापान जा रही है, चाइना जा रही है, अ, लैटिन अमेरिका जा रही है, इसलिए क्योंकि जो अमेजॉन प्राइम पर रिलीज़ हुई है ना वो चाइना में रिलीज़ नहीं हुई है, चाइनीज़ लोगों ने प्राइम पर नहीं देखा है, जापान में नहीं हुआ है, बहुत सारे देशों में लोग नहीं देख पाए। तो यहीं से हमें समझ जाना चाहिए कि वह प्लान कर रहा है कि वो फिल्म रिलीज़ करेगा वहाँ पे। और अब तो सीईओ जो है विधानी जी, उन्होंने भी कंफर्म कर दिया है। तो कमेंट करके बताएं कि आप कितना हैप्पी हैं और चाइना से कितना बिजनेस हो सकता है पठान का। हालांकि पठान कोई कंटेंट सिनेमा नहीं है, लेकिन अगर डब होकर रिलीज होना तो बिजनेस बहुत ज़्यादा हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है। आप बताएं कमेंट करके और FF NEWS देखते रहें, लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Take care.